नमस्कार दोस्तों, देखो हम प्योर rotational spectra पढ़ रहे थे, seventy eighty percent pure rotational spectra हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। तो बिना समय गंवाए आज हम पढ़ेंगे intensity of rotational lines, फिर उसके बाद हम पढ़ेंगे rotational energy level population. जो पॉपुलेशन होती है rotational energy level की वो कैसे होती है और क्या चीज़ होती है, ठीक है ना, समझ में आया। दूसरा जो intensity of rotational line होती है किन चीज़ों पर निर्भर करती है। दूसरा हम फिर ये पढ़ेंगे कि जो मैक्सिमम intensity होती है, ठीक है ना, वो कौन से quantum number, rotational quantum number से ट्रांजिशन होगा तब हमें मिलेगी। समझ में आई बात। तो फिर हम यहाँ पे जे मैक्सिमम भी निकालेंगे, मैक्सिमम क्वांटम नंबर, ठीक है, रोटेशनल क्वांटम नंबर, ठीक है ना, वो भी निकालेंगे। तो ये आज हमें पढ़ना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, खास तौर पे ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है। सीधा फॉर्म चार ऑप्शन देके ना सीधा फॉर्मूला ही पूछ लेते हैं ये कि ये maximum quantum number, rotational quantum number क्या क्या चीज़ है क्या नहीं। तो ये फॉर्मूला सीधा याद भी है, डेराइव भी तुरंत नहीं कर पाओ, याद भी है तो तब भी आप बना सकते हो क्वेश्चन। तो हम स्टार्ट करते हैं। तो देखो intensity of rotational lines, देखो जिन factors पर intensity किसी भी स्पेक्ट्रल लाइन, किसी भी स्पेक्ट्रा के जो डिपेंड करती है वो होते हैं amount of sample, spectroscopic selection rule और population of energy state, ठीक है। अब देखो ये अमाउंट ऑफ सैंपल मैंने जब आपको absorption spectra पढ़ाया था तो दो लो पढ़ाए थे, वहाँ पे चीज़ हमने डिस्कस की थी पूरी डिटेल में। selection rule rotational line का हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, हमने देखा था जो रोटेशनल क्वांटम नंबर होता है वो प्लस माइनस वन होता है, ठीक है। आज हम पढ़ेंगे population of energy state. क्या पढ़ेंगे? Population of energy state. जो rotational energy state है उसकी पॉपुलेशन को हम किस तरीके से मैथमेटिकली डिफाइन करते हैं। तो जो population of energy state है, अब ध्यान से सुनना, देखो हम जानते हैं, हम जो Boltzmann distribution लॉ से हम जानते हैं किसी भी energy state की जो पॉपुलेशन होती है, नंबर ऑफ पार्टिकल्स उस energy state में जो होंगे वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है एक्सपोनेंशियल फॉर्म के, ठीक है ना। ये समझ में आया मैंने क्या बनाया, ये होता है हमारे पास, ठीक है ना, के बी टी। ये हो गए एनर्जी उस स्टेट की, और ये हमारे पास बोल्ट्जमैन कांस्टेंट, और ये क्या हो गया हमारे पास टेम्परेचर। और यदि मैं इसको थोड़ा सा आगे डिफाइन क्यों, ये हो जाता है हमारे पास जी ई माइनस के ई के बी टी, ठीक है। जी जहाँ पर हमारे पास क्या है, Degeneracy है। अभी Degeneracy क्या होता है, मतलब उस लेवल, मतलब डी मान लो हमारे पास, ध्यान से देखना, अब मेरे पास मान लो एक एनर्जी है जिसका एनर्जी मान लो फाइव यूनिट एनर्जी है, एक लेवल है जिसका एनर्जी कितना है, फाइव यूनिट है, ठीक है ना। तो एक पार्टिकल के अंदर ना मान लो ऐसे तीन एनर्जी लेवल्स हैं, कितने एनर्जी, मान लो चार एनर्जी लेवल्स हैं, कितने, चार एनर्जी लेवल्स। इन चारों एनर्जी लेवल्स का एनर्जी कितना, फाइव यूनिट, इसका भी एनर्जी कितना, फाइव यूनिट, इसका भी एनर्जी कितना, फाइव यूनिट, ठीक है ना।
तो ये एनर्जी स्टेट जो है ये क्या हो गई, डीजनरेट हो गई। क्या हो गई ये, डीजनरेट हो गई। और इसकी Degeneracy कितनी आएगी, फोर, ठीक है ना। तो हम इसको Degeneracy को कैसे डिफाइन करते हैं, number of levels having same energy. समझ में आया? Degeneracy का मतलब क्या होगा, number of levels having same energy are called degenerate, ठीक है। तो rotational energy level की हम बात कर रहे हैं rotational spectra में, तो पॉपुलेशन होगा, the population of molecules in each level follows the Boltzmann distribution, ठीक है। तो मान लो एक हमारे पास फाइनल स्टेट हो गई, एक हमारे पास इनिशियल स्टेट हो गई, तो हम इस इससे हम Boltzmann distribution से क्या लिखेंगे, ये हमारे पास क्या आ जाएगा, degeneracy of final state upon में Degeneracy ऑफ इनिशियल स्टेट, ठीक है। अब देखो, अब ये हमारे पास कैसा आएगा, अब ऊपर तो हमारे पास माइनस फाइनल स्टेट का आ जाएगा अपॉन में के टी, नीचे क्या आ जाएगा माइनस इनिशियल स्टेट का अपॉन में के टी। देखो जब ये ऊपर चला जाएगा तो मेरे पास डेली आएगा, तो डेली एक्चुअली में है क्या, डिफरेंस है final state minus initial state, ठीक है। ये बेसिक सा मैथमेटिक्स आप इस चीज़ को यहाँ पे समझ गए होंगे। एन एंड एन आई क्या है, population of molecules in energy levels, ठीक है ना, फाइनल एंड इनिशियल। या आप इनको मर्जी है आपका, आप इनको एन टू या एन वन जो भी नाम देना आप दे सकते हो, ठीक है। समझ में आई बात। तो देखो मैं अपना पेन थोड़ा सा जनरेट कर लेता हूँ, थोड़ा सा थिक कर लेता हूँ इसको। अब देखो यहाँ पर क्वांटम मैकेनिकली हम जानते हैं जो Degeneracy होती है ना किसी भी लेवल की, ठीक है ना, वो क्या होगी। देखो यहाँ पे रोटेशनल के केस में होगी टू जे प्लस वन, ठीक है ना। अब मान लो, अब देखो जैसे हमने rotational energy levels है ये है, तो जे का वैल्यू कितना हो गया ज़ीरो, जे का वैल्यू यहाँ पे कितना हो गया वन, जे का वैल्यू ये कितना है टू। तो मैं यदि इस स्टेट की बात करूँ, ध्यान से देखना मैं किस स्टेट की बात कर रहा हूँ, इस स्टेट की मैं बात कर रहा हूँ। तो देखो यहाँ टू रखो तो टू टू जो फोर प्लस वन कितना आ गया, फाइव आ गया। तो ये वाली एनर्जी इस J is equal to two, यानी ऐसे कितने एनर्जी लेवल है, पाँच। समझ में आ गई बात, ठीक है ना। तो ये जो वाला एनर्जी लेवल है, एनर्जी स्टेट है, ये क्या है, डीजनरेट है। तो किसी भी लेवल की डीजनरेशन कैसे पता करेंगे, टू जे प्लस वन, ये हो गया। तो J is equal to one का, J is equal to zero का मतलब वन ही आएगा, यहाँ पे वन ही आएगा, तो यानी नॉन डीजनरेट है, मतलब ये मात्र इकलौता एनर्जी लेवल है। J is equal to one का मतलब कितना क्या होगा, थ्री फोल्ड डीजनरेट, ठीक है। अब देखो एनर्जी क्या है, rotational energy क्या होती है किसी भी लेवल की, ये मैंने बताया था, ये होती है हमारे पास, ठीक है ना। समझ में। यदि बी को मैं जूल में करूँगा तो एनर्जी जूल में आएगी, बी को मैं वेव नंबर के टर्म्स में लिखूंगा तो पूरी एनर्जी मेरी वेव नंबर के टर्म्स में आएगी। अब एक बात ध्यान से रख, सुनना मेरी बात, देखो J is equal to one रखो, जैसे मैं यहाँ वन रखूँगा ना तो वन प्लस वन कितना होगा टू, तो मेरे पास कितना आ गया टू बी आ गया, ठीक है ना। तो इस वाले लेवल की एनर्जी निकाली मैंने, इसकी कितनी एनर्जी है, टू बी एनर्जी है, और ये लेवल है कितना, डीजनरेट थ्री। तो इसका मतलब है, जानते हो, यहाँ पे ना तीन ऐसे लेवल है, तीन ऐसे लेवल है जिनका एनर्जी टू बी होगा। समझ में आ गई बात। अब जैसे इस, इसमें मैंने अभी जैसे यहाँ पे रखोगे तो टू रखो, टू टू जो फोर प्लस वन कितना आ गया, फाइव आ गया। तो इसमें कितने लेवल है, पांच एनर्जी लेवल है जिनका एनर्जी कितना है, सेम है। अब वो कितना एनर्जी आप निकाल सकते हो, फाइव प्लस वन सिक्स, और यहाँ फाइव होगा थर्टी, यानी थर्टी बी, प्रत्येक लेवल का एनर्जी कितना है, थर्टी बी है, ठीक है ना। तो ये था। अब देखो population of excited state relative to ground state. अब देखो हमारे पास जो ग्राउंड स्टेट क्या होगी रोटेशनल की, J is equal to zero, और ये हमारे पास कोई भी एक्साइटेड स्टेट हो गई है ना, जे का वैल्यू वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स। अब जैसे फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट क्या होगी, J is equal to one, second excited state क्या होगी, J is equal to two, इस तरीके से, ठीक है। तो एन जे अपॉन में एन जे ये हो जाएगा। अब देखो Degeneracy जब हमें यहाँ लिखूंगा ना, इसमें गौर से देखो, इसकी जगह मुझे क्या लिखना पड़ेगा, टू जे प्लस वन, इसकी जगह क्या लिखना पड़ेगा, two J final plus one, है ना। और देखो ग्राउंड स्टेट के लिए जे का वैल्यू जीरो रखेंगे तो यहाँ तो नीचे वन आ जाएगा, यहाँ पे क्या आएगा, टू जे प्लस वन आएगा। सिंपली यही चीज़ है। देखो यहाँ पे तो वन आ गया ना नीचे, Degeneracy ये टू जे प्लस वन हो गया, समझ में आई बात। अब देखो यहाँ माइनस डेल ई था, क्या था हमारे पास, माइनस के डेल ई। तो आप एक बात ध्यान रखो, हमा-, हमारे पास डेल ई क्या है, एनर्जी तो है। अब मैं, एनर्जी हमारे पास क्या होती है, किसी भी rotational energy B J J plus one ये होती है, ठीक है, समझ में आई बात। तो मोस्टली आप देखोगे बुक्स में ना इसको सेंटीमीटर इनवर्स में डिफाइन करते हैं, है ना, जूल में भी करते हैं यदि बी का वैल्यू मेरा जूल में होगा। देखो यदि मैं बी का वैल्यू अपना एच कट स्क्वायर अपॉन में टू आई लिखूंगा तो मेरे पास ये क्या आएगा, जूल में है। यदि मैं बी का वैल्यू यहाँ पर कितना लिखूंगा, एच कट स्क्वायर अपॉन में टू आई, इसको एच सी से डिवाइड कर दो तो ये मेरे पास सेंटीमीटर इनवर्स में आ जाएगा, ठीक है ना। उसी हिसाब से मुझे यहाँ यूनिट रखनी है, ये जूल में, तो depending upon the B value मेरा एनर्जी होगा। अब देखो डेल जी, समझ में आया मैंने क्या कहा, ठीक है। तो यदि मेरे को क्या करना है, तो मोस्टली हम ना वेव नंबर की टर्म्स में ही लिखते हैं, तो ये बात आप ध्यान रखना, ठीक है। अब मान लो ये मेरी एनर्जी किसके टर्म्स में लिखी है, वेव नंबर के टर्म्स में लिखी है, ठीक है। अब समझ में आया। अब देखो यहाँ पे डेल ई मेरे पास एक्चुअली में क्या था, ये कोई एक्साइटेड स्टेट थी और ये मेरे पास ground State है। तो एक्साइटेड स्टेट और ground State के देखो, एक्साइटेड स्टेट और ground State के रेस्पेक्ट में तो हम पॉपुलेशन देख रहे हैं, population of excited state relative to ground state. तो मेरे पास है माइनस डेल ई ही तो था, तो माइनस डेल ई को मैं यही तो लिखूंगा, एक्साइटेड स्टेट माइनस ई हो गया है, E final minus E initial. तो ये मेरे पास देखो क्या आएगा, B J J plus one, ठीक है ना, माइनस ये कितना हो जाएगा जीरो। तो डेल ई मेरे पास B J J plus one आना चाहिए, समझ में आया। तो ये अभी किस में लिखा हुआ है, ये अभी वेव नंबर के टर्म्स में लिखा हुआ मैंने, क्योंकि मैंने कहा मैंने अभी वेव नंबर माना है। तो जब मैं वेव नंबर के टर्म्स में लिख रहा हूँ, लेकिन मुझे यदि इसको जूल में बनाना है तो मैं किसकी मल्टीप्लाई कर दूंगा इसमें, एच सी की। क्योंकि अब देखो जैसे ये है, ये वेव नंबर की टर्म में लिखा है, तो मेरे को उसको जूल में बनाना है तो मैं किसकी मल्टीप्लाई कर दूंगा, एच सी की, ताकि एच सी से एच सी कट जाए, समझ में आया। तो वही क्या हुआ है, अब देखो क्यों क्या है ऐसा ध्यान रखना। देखो के बी टी है क्या, के बी टी तो एनर्जी होती है, एनर्जी की तो यूनिट है। आपने देखो थर्मोडायनेमिक्स में पढ़ा होगा one upon two K B T हमारे पास क्या होता है, ठीक है, एनर्जी होती है, समझ में आया। या three upon two K B T, ये जब तीन डिग्री ऑफ फ्रीडम होता है कि मॉलिक्यूल के पास, उसके पास एनर्जी होती है three upon two K B T. तो के बी टी क्या है, एनर्जी की यूनिट है, ठीक है, क्या है, एनर्जी की यूनिट है। तो ये एनर्जी की यूनिट क्या है, जूल है, हम एसआई यूनिट में ही लेंगे, तो के बी टी तो एसआई यूनिट में जूल है। तो ऊपर को भी जूल बनाने के लिए इसमें क्या गया, एच सी के मल्टीप्लाई की गई, क्योंकि B J Z plus one को मैंने क्या कंसीडर किया वेव नंबर में, तो उसमें एच सी की मल्टीप्लाई इसलिए की गई है, ठीक है, समझ में आ गई बात। तो इसका विशेषकर ध्यान रखना। काफ़ी बुक्स में क्या करते हैं, एच सी की मल्टीप्लाई नहीं करेंगे, तो वो उन, उनका मतलब समझे क्या है, बी को ना उन्होंने जूल में लिया है ताकि B J J plus one joule में आ गया, के बी टी भी किस में आ गया, जूल में आ गया, तो यूनिट से यूनिट कैंसिल हो जाएगी, एक प्योर नंबर रहा, समझ में आया। अब यहाँ पे क्या है, B J J plus one को यदि तुम वेव नंबर मानोगे तो एच सी की मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी, ताकि तुम्हें क्या करना पड़े, ऊपर नीचे यूनिट सेम करनी पड़े, क्योंकि यूनिट तो नीचे जूल में ही है। कोई डाउट है तो इस बात का विशेष ध्यान रखना। आगे चलते हैं, ठीक है। अब देखो ये जो मेरे पास, अब यदि मैं इसको ग्राफ ग्राफिकली क्या करता हूँ, डिनोट करता हूँ, ग्राफ इसका बनाता हूँ, तो ध्यान से देखो, जैसे जैसे जे का वैल्यू बढ़ेगा तो देखो ये एन जे अपॉन में जे डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है इस टू जे प्लस वन के, तो जब जे का वैल्यू कम होगा, for increasing value of J this expression shows an initial increase in population, क्योंकि जैसे जैसे जे का वैल्यू बढ़ेगा, ठीक है ना, तो ये जो है इनिशियली क्या होगा, two J plus one value dominant होगी, तो उसके हिसाब से देखो ये इंक्रीज हो रहा है। जैसे ही जे का वैल्यू बढ़, ज़्यादा बढ़ेगा, मतलब, मतलब ज़्यादा बढ़ने का मतलब कहना का जब जे का वैल्यू बहुत ज़्यादा आएगी, तो यहाँ पे जब जे का वैल्यू बहुत ज़्यादा आएगा तो इसका डोमिनेंस कम हो जाएगा और एक्सपोनेंशियल टर्म का डोमिनेंस ज़्यादा होगा। तो यहाँ पे एक्सपोनेंशियल टर्म का जो डोमिनेंस है वो क्या आएगा, ज़्यादा आएगा। इसलिए आप देख सकते हो यहाँ पे एक्सपोनेंशियली डिक्रीज हो रहा है। तो कहने का मतलब यह है जब इंक्रीज करेंगे ना जे का वैल्यू, इनिशियली हम देखेंगे two J plus one increase होगी, एंड एक्सपोनेंशियल टर्म क्या होती है, लगभग यूनिटी रहती है, क्योंकि ये बहुत ही कम इंक्रीज करेगी इनिशियल वैल्यू के लिए। क्योंकि आप देखो, ए, देखो ये पूरा मैंने एक्स मान लिया, अब यदि ये बहुत ही कम है, एक्स का वैल्यू लगभग जीरो के बराबर है, ई माइनस जीरो कितना आएगा, लगभग वन ही आया, समझ में आया। तो जब जे बहुत ही कम होगा ना, जब जे का वैल्यू बहुत कम होगा तो ये वाला टर्म लगभग यूनिटी होगा और ये डोमिनेट करेगा, और ये तो टू जे प्लस वन है, लीनियरली प्रोपोर्शनल हो जाएगा इसके। तो इस तरीके से मेरा ग्राफ आएगा। लेकिन हाई जे के लिए ध्यान से देखो, हाई जे के लिए जो del E G minus E zero है ना, जो डेल ई जो ये है मेरे पास, ये ज़्यादा हो जाएगा और एक्सपोनेंशियल टर्म डोमिनेंट होगी, और एक्सपोनेंशियल माइनस है तो एक्सपोनेंशियली ज़्यादा तेज़ी से डिक्रीज करेगा two J plus one term के कंपैरिजन में। समझ में आ गई ये बात, ठीक है, कोई दिक्कत है? होपफुली आप इसको समझ पाओगे। दूसरी बात इंपॉर्टेंट आपको यहाँ ध्यान रखनी है, देखो हमने यहाँ पे देखा जे का ना एक मैक, एक वैल्यू मिला है यहाँ पे, ठीक है, जिसके लिए मेरे पास क्या होगा, मैक्सिमम होगा, है ना। यहाँ पे जो एन जेड अपॉन में एन जीरो, ये जो रिलेटिव पॉपुलेशन मैंने निकाली है ना अपर लेवल्स की, है ना, उसके लिए मेरे पास यहाँ पे देखो क्या होगा, मैक्सिमम मिलेगा, ठीक है, समझ में। और ये जो मैं वो वैल्यू मैं जे की मैक्सिमम आगे बताऊंगा हम कैसे निकालेंगे। अब आप एक बात देख सकते हो, एन जेड अपॉन में एन जीरो है, ये तो ग्राउंड स्टेट हो गई, ये तो एक तरीके से कांस्टेंट टर्म होगी। एन जे का वैल्यू, एन जे जो है ये किसके रेस्पेक्ट में वेरी कर रहा है, जे के रेस्पेक्ट में वेरी कर रहा है। और इस पॉइंट पर स्लोप क्या आएगा, जीरो होगा। स्लोप देखो यहाँ पर टेंजेंट खींच दो आप तो स्लोप क्या हो गया मेरे पास, जीरो हो गया ना। अब मान लो ये मेरे पास y है और ये मान लो मेरे पास x है, तो यहाँ पर d y by d x कितना हो गया, d y by d x कितना होगा, जीरो। y वेरी नहीं कर रहा है x के रेस्पेक्ट में इस पॉइंट पर, देखो y क्या है, कांस्टेंट आ गया ना। इसी तरीके से या मैं यहाँ कहूँ जो चेंज, जो चेंज हो रहा है ना, जो, जो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स है जे लेवल्स में, है ना, कोई भी जे लेवल हो सकता है, किसके रेस्पेक्ट में, जे के रेस्पेक्ट में, ठीक है ना, समझ में। ये कितना है, किसी भी एक, किसी एक वैल्यू के लिए क्या आएगा, जीरो यहाँ पे, है ना। तो देखो ये वेरी वेरी कर रहा है जे के रेस्पेक्ट में। तो कहने का मतलब है, देखो सिंपल सी बात ये है, यही तो है मेरे पास, ठीक है। अब देखो जे का वैल्यू ऊपर की तरफ बढ़ेगा, 0 1 2 3 4। अब इनमें क्या होंगे, मॉलिक्यूल्स होंगे लेवल्स में, ठीक है ना, पार्टिकल्स जो होंगे मेरे पास, अब वो वेरी कर रहे हैं, समझ में कोई दिक्कत है? तो कहने का मतलब ये है। तो we know that the line intensities are directly proportional to the population. अब देखो जो इंटेंसिटी, देखो जितना ज़्यादा लेवल में पॉपुलेशन होगा, मान लो देखो फोर्थ लेवल है, अब इसमें बहुत ज़्यादा पॉपुलेटेड है, पॉपुलेटेड है, तो इससे ट्रांजिशन की संभावना तो बहुत ज़्यादा हो जाएगी, होगी नहीं होगी? बिल्कुल होगी। तो इंटेंसिटी उस स्पेक्ट्रल लाइन की तो ज़्यादा ही आएगी। तो इंटेंसिटी जो है ना डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसके, पॉपुलेशन के, ये हम जानते हैं। इसका मतलब क्या हुआ, सिंपल सी बात है, प्लेन बात है, that transition between levels with very high J will have small intensity. क्योंकि हम क्या देख रहे हैं, हम यहाँ देख रहे हैं जैसे जे का वैल्यू बढ़ा, पॉपुलेशन देखो यहाँ पे डिक्रीज हो रही है या नहीं हो रही है, तो जैसे जे का वैल्यू बढ़ा तो पॉपुलेशन बढ़ी और मैक्सिमम तक गई, फिर पॉपुलेशन क्या होने लगी, एनर्जी लेवल्स में डिक्रीज होने लगी। तो हाई लेवल्स पर, हाई लेवल्स पर पॉपुलेशन कम है, तो इसका मतलब है हाई लेवल से यदि ट्रांजिशन होगा तो इंटेंसिटी भी तो उनकी कम आएगी। कम क्यों आएंगी? क्योंकि पॉपुलेशन वहाँ पर कम है। तो वही बात कह रहा है, it is a plain that transition between levels with very high J will have small intensity. समझ में आ गई बात। अब ये जो मोस्ट पॉपुलेटेड लेवल है इसी को हमने निकालना है। तो the value at which the population is maximum is obtained by, तो ये मैंने आपको बताया मैक्सिमम पर वहाँ पर क्या है, स्लोप क्या है मेरा जीरो है, तो ये मैंने ज़ीरो रख दिया। अब देखो मेरे पास एन जे है ही क्या, मैं इसको लिख देता हूँ दोबारा। मेरे पास एन जे है, एन नोड, ठीक है। देखो ये एन नोड मैं यहीं लिख देता हूँ, ठीक है ना। तो यहाँ मेरे पास एक्चुअली में है क्या, टू जे प्लस वन, ठीक है ना, और ये एक्सपोनेंशियल में minus B H C J J plus one upon में के बी टी, ठीक है, ये चीज़ है। अब देखो जब इसको मैंने डिफ्रेंशिएट करूँगा, देखो एन नोड तो इधर ले गया, कांस्टेंट टर्म है, जब इसको डिफ्रेंशिएट करूँगा किया जे के रेस्पेक्ट में, अब देखो एन नोड तो बाहर। अब देखो क्या क्या करना है, इसको फर्स्ट टर्म मान लो और इसको सेकंड टर्म मान लो। मैंने क्या किया, इसको एज इट इज़ रखा, देखो ये रहा बिल्कुल एज इट इज़ रखा, और इसका कर दिया डिफ्रेंशिएशन। तो जे के रेस्पेक्ट में इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो टू कांस्टेंट आएगा, जे का कर देंगे वन आएगा, इसका जीरो होगा। तो टू जे प्लस वन का डिफ्रेंशिएशन करेंगे जे के रेस्पेक्ट में तो दो ही आएगा, तो ये हो गया, समझ में आया। प्लस लगाएंगे। अब इसको एज इट इज़ रखा था ना, अब इसका करेंगे और इस वाले को एज इट इज़ रखेंगे। देखो टू जे प्लस वन को मैंने एज इट इज़ रखा, इसका कर दिया। और हम जानते हैं e to the power minus x का जब हम डिफ्रेंशिएशन करते हैं पहले तो ये एज इट इज़ आ जाएगा, आ गया। अब हम फिर पावर का करेंगे। अब देखो जब हम पावर का करेंगे minus B H C K B T क्या है, कांस्टेंट होगा, minus B H C K B T constant होगा। ये एक्चुअली में इसका करेंगे, ये क्या है जे स्क्वायर प्लस वन है तो उसका क्या आ जाएगा two J plus one, two J plus one आ गया, सीधी सी बात है, ठीक है। अब देखो मैंने कांस्टेंट टर्म, देखो ये यहाँ पे भी एक्सपोनेंशियल टर्म, ये यहाँ पर भी एक्सपोनेंशियल टर्म, इसको ही मैंने कॉमन ले लिया, तो ये एक्सपोनेंशियल टर्म को उठा के मैंने बाहर लिख लिया। आप देख सकते हो ये एक्सपोनेंशियल टर्म आ गई बाहर। यहाँ मेरे पास देखो क्या बचा, दो था, ठीक है, तो ये मेरे पास दो हो गया, और टू जे प्लस वन और minus B H C two J K B T ये आ गया। तो ये काफ़ी सिंपल है और कुछ नहीं है, ठीक है, समझ में आई बात या नहीं। दूसरा, अब देखो ये अब जीरो के इक्वल कर दिया क्योंकि स्लोप जीरो है मेरे पास, ये टर्म को आप उसके डिनोमिनेटर में लेके जाओगे जीरो हो गई, ये माइनस माइनस आ जाएगा यहाँ पे, देखो ये माइनस आ गया टू, देखो two J plus one, two J plus one का स्क्वायर होगा बी एच सी अपॉन में के बी टी ये आ गया, ठीक है, समझ में आ गई बात। तो बहुत ज़्यादा सिंपल है, ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड चीज़ें नहीं है। अब दोनों को एक देखो माइनस है, दो जीरो को उधर ले गया, कुछ नहीं करना, टू जे प्लस वन का square two K B T upon में बी एच सी, लेफ्ट एक को लेफ्ट ले गया, एक को मैं क्या ले गया, राइट ले गया, ठीक है। अब देखो इसका क्या करना है, स्क्वायर कर दिया, यहाँ पे अंडर रूट में आ जाएगा, ये स्क्वायर है ना, अंडर रूट में इधर चला गया, फिर वन उधर ले गया, फिर टू से सभी को डिवाइड कर दिया, तो जे का वैल्यू आएगा, और वो जे का वैल्यू पर मैं क्या लगा दिया, मैक्सिमम, क्योंकि वही तो मेरे पास जे मैक्सिमम है, तो जे मैक्सिमम मेरे पास है क्या है, के बी टी अपॉन में two B H C minus one upon में टू, ठीक है, समझ में। अब ध्यान से देखो, काफ़ी बार ना देखो ये बी है किस में, ये बी वेव नंबर में है और उसमें किसकी मल्टीप्लाई की गई है, एच सी की, तो इसका मतलब है ये जूल बन गया और ऊपर भी क्या आ गया, जूल में आ गया। तो काफ़ी बार आप देखोगे आपको ऐसा भी दिखा मिल सकता है, ठीक है, एक के टी के टी अपॉन में two B minus one upon में टू। आप कहोगे यहाँ तो एच सी नहीं है, एक्चुअली में बी को उसने जूल में ही कंसीडर कर लिया, समझ में, और ये के टी भी जूल में ही है, तो दोनों कट गए, एक प्योर नंबर मिला हमें, कुछ नहीं, समझ में। यदि इसको वेव नंबर मान के चलोगे तब एच सी की मल्टीप्लाई तुम्हें करनी पड़ेगी, तो दोनों केस में ये सही है, इस बात का विशेषकर आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब देखो the the value of J at which the population is maximum increases with decreasing B. अब जे बी का वैल्यू ज़्यादा कर दोगे तो ये कम हो जाएगा, सीधी सी बात है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो हमारे पास मैक्सिमम वैल्यू ज़्यादा, मतलब जे का वैल्यू क्या मिलेगा हमें, ज़्यादा मिलेगा। अब देखो मैंने दो ग्राफ बनाए हैं, ठीक है, एक ही मॉलिक्यूल है हमारे पास और उस मॉलिक्यूल को दो टेम्परेचर पर लिया है, एक टी वन टेम्परेचर पर लिया है, सॉरी दो मॉलिक्यूल है, एक टी टू टेम्परेचर पर है, ठीक है। पहले वाले मॉलिक्यूल के लिए बी का वैल्यू टेन सेंटीमीटर इनवर्स है, दूसरे के लिए बी का वैल्यू फाइव सेंटीमीटर इनवर्स है। ध्यान से देखना आप। अब देखो बी कम होगा तो जे ज़्यादा होगा। अब देखो बी कम है ना तो जे का वैल्यू देखो कहाँ मिलेगा, यहाँ मिलेगा। अच्छा, और इस वाले के लिए बी दस है तो इसका थोड़ा सा कम है, तो बी मैक्सिमम एक का यहाँ मिला, समझ में आया, ठीक है। तो ये मेरे पास जे वन मिल गया, ये मेरे पास जे टू मिल गया, ठीक है ना, ये मैक्सिमम वैल्यू मिली है, समझ में आ गई बात। तो देखो मेरे कहना चाहता हूँ ज़्यादा वैल्यू है बी का, जे कम मिला है, वही है इन्वर्सली प्रोपोर्शनल। लेकिन टेम्परेचर क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, तो टेम्परेचर किसका ज़्यादा होगा, टी टू का ज़्यादा होगा या टी वन का ज़्यादा होगा, ठीक है। तो आपको मुझे इसका आंसर बताना है कमेंट में, ठीक है ना। तो कमेंट में आपको बताना है कि टी वन ज़्यादा है या टी टू ज़्यादा है, ठीक है। तो मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए नमस्कार, पढ़ते रहिए।